जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके YouTube channel Sarkari Job & Job पर। दोस्तों आज बात करते हैं यूपी में लेखपाल भर्ती के संबंध में कुछ जानकारी आई है, इसके बारे में बात करते हैं। ये आज ही की न्यूज़ खबर है जो आपको दिख रही होगी। तो दोस्तों चलते हैं, इसके बारे में पूरी जानकारी करते हैं। तो दोस्तों आपको दिख रहा होगा यूपी में लेखपाल समेत चालीस हज़ार पदों पर अप्रैल से फिर शुरू होगी भर्तियां, यानी अप्रैल माह में फिर से भर्तियां शुरू होने वाली हैं। और दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल अभी लाइक नहीं किया तो चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी नेक्स्ट वीडियो आप तक पहुंच सकें। तो दोस्तों बात करते हैं इसके बारे में। दोस्तों उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग समूह ग के करीब चालीस हज़ार पदों पर अप्रैल से भर्तियां शुरू करेगा। विभागों से इन रिक्त पदों का ब्यौरा उसे मिल चुका है, यानी जो विभाग हैं उन्होंने ब्यौरा बना करके दे दिया कि आप इतने पदों पर भर्तियां कराएं। तीन भर्तियों के लिए विज्ञापन भी निकाला गया है, यानी तीन भर्ती जो होने वाली हैं उनके लिए उन्होंने विज्ञापन भी निकाला गया है। लेकिन विधानसभा चुनाव के लिए आचार संहिता लागू होने से इन्हें रोक दिया गया है, यानी जो आचार संहिता लगी है उस वजह से इन्हें रोक दिया गया है, वरना तीन विभागों में आपके लिए भर्तियां निकल चुकी हैं। अगर आपको सभी विभागों की भर्तियां जानना है तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना ना भूलें और हो सके तो अपने दोस्तों को भी शेयर करें। आयोग मौजूद मौजूदा समय में विभागों से आई हुई रिक्तियों का सम्मिलन कर रहा है, यानी जो भर्ती होने वाली हैं तीन पदों पर, तीन वैकेंसी जो निकाली हैं तीन पदों के लिए, सॉरी तीन विभाग में जो उन्होंने वैकेंसी निकाली हैं उनके लिए जो रिक्तियां हैं, कितनी रिक्ति खाली हैं, उनके लिए मिलान कराया जा रहा है। बात करते हैं सम्मिलित होंगे भर्तियां, कौन कौन सी भर्ती सम्मिलित होने वाली हैं। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग समान योग्यता यानी इंटर या इसके समकक्ष और स्नातक व तकनीकी दक्षता वाले पदों की भर्तियां एक साथ करेगा। इनके लिए एक साथ विज्ञापन निकालने के साथ ही परीक्षाएं भी एक साथ कराई जाएंगी, जिससे तय समय के अंदर इन भर्तियों को पूरा किया जा सके, यानी जल्दी इन भर्तियों को पूरा किया जाएगा। आयोग भर्तियों के लिए आयोग भर्तियों के लिए समान योग्यता वाले पदों को अलग अलग करा रहा है, जिससे आचार संहिता खत्म होने के बाद चरणबद्ध तरीके से विज्ञापन निकालते हुए भर्ती प्रक्रिया शुरू कर सकेंगे। तो जल्द ही आपकी आचार संहिता खत्म होते ही ये भर्ती प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। इसके साथ ही मौजूदा समय विकलांग यानी रु, रुकी हुई भर्तियों को पूरी करने में जुटा करने में जुटा हुआ है आयोग। इसके साथ ही मौजूदा समय में बैकलॉग यानी रुकी हुई भर्तियों को, जो बैक में भर्ती रह गई हैं, उन्हें रुकी भर्तियों को पूरी करने में जुटा हुआ है।
तो बात करते हैं किस किस विभाग में ये भर्ती होने वाली हैं, कितने कितने पद हैं, किस पद पर कितनी भर्ती होंगी, इसके बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों आईटीआई अनुदेशक पच्चीस सौ चार वैकेंसी होने वाली है। लेखपाल में आपकी आठ हज़ार आठ आठ हज़ार पचासी भर्ती होने वाली हैं। एनएनएम में आपकी नौ हज़ार दो सौ बारह भर्ती होने वाली है। गन्ना पर्यवेक्षक में आपकी पच्चीस सौ होने वाली है, पच्चीस सौ भर्तियाँ होने वाली हैं। कनिष्ठ सहायक में आपकी दो हज़ार वैकेंसी आने वाली हैं जिस पर भर्तियाँ होंगी। प्रयोगशाला सहायक में आपकी बारह सौ भर्ती वैकेंसी है, बारह सौ पर भर्ती होने वाली है। ई ओ व जे ई में आपकी बाईस सौ हैं, बाईस सौ पद खाली हैं जिन पर इनकी भर्तियाँ होने वाली हैं। उसके बाद है रोडवेज, रोडवेज में आपकी पंद्रह सौ वैकेंसियाँ खाली हैं जिन पर ये भर्तियाँ होने वाली हैं। उसके बाद बात करते हैं सिंचाई विभाग। सिंचाई विभाग में आपके आठ सौ पद खाली हैं जिन पर ये भर्तियाँ होने वाली हैं। तो दोस्तों काफ़ी भर्ती आपकी जल्दी होने वाली हैं। अगर आप चाहते हो कि इन भर्तियों के बारे में आपको समय से अपडेट हो जाए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि हमारी इन पर आने वाली जो वीडियो होगी भर्ती संबंधित वो आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट भर्ती के साथ। तो दोस्तों thank you, धन्यवाद दोस्तों।